और श्टेलिया के खिलाब दूसरे वंडे में मैदान प्याया सुरुकुमार यादब का तूफान दोस्तों सुरुकुमार यादब ने तोड़ दिया योवरा सिंग का वल्ड रिकॉर्ड और 6 गेनों में जड़ दिये लगातार 6 चके केवल इतनी गेनों में ठोक दिये पचास रंग और सव से तेज हाप सेंचुरी जड़कर के बना दिया नया वर्ल्ड रकोर्ड दोस्तो अभी सुरुकुमार यादव की धुआधार बल्लेबाजी देखना चाहते हो इस वीडियो को एक लाइक करिए चेनल को सस्क्राइब के लिए बाला कंद बाईए और लुटिफिकेशन पे क्लिक करना बलको ना भूला हैं दोस्तो पहरा वंडे मुकावला भारत्य टीम ने पांच विकेर से जीत लिया मोहाली के मैदान ते और उसके बाद दूसरा वंडे मुकावला स्टार्ट हुआ जिसमें टोस जीत करके उस्टीलिया ने गैंद वाजी करने का फैस्टा किया जिसमें सोमन गिल ने उपनिंग करते हुए टीम इंडिया की ओड से एक से चार रंकी विस्पोड़क पारी खिल डाली और वहीं स्रेय सेयन ने बहुत दिनों बाद बल्ले वाजी की और 105 रंकी पारी खिल डाली दोनों बल्ले वाजों ने सतक ठूग दिया उसके बाद कप्तान केल राउन ने भी हाफ सैंचु जड़ी और बावर रंकी पारी खिल डाली उसके बाद मैदान प्याया सुरुकुमार यादब का तूफान दोस्तों सुरुकुमार यादब ने उस्टिलिया के खिला वंडे में सबसे तेज हाफ सैंचु जड़ने का वर्ल्ड रेकोर्ड बना दिया दोस्तों सुरुकुमार यादब ने मैच 24 गेहनों का सामना किया और पांच चोके लगाए पांच गंगर्चुमी छक्के की मदद से पचास रमकी विस्पूर डग पारी खेल डाली और सुरुकुमार यादब अभी वी 69 रम बना करके नावाध हैं 47 दस्मरव तीनोबर में और भारत टेम का स्कोर हो चुका है 389 रन पांच विकेट की नुक्सान पे दोस्तों इसको कौन जीतेगा कमेंट बोक्स में लिखना बुलकुन ना भूलें